धार में कांग्रेश पार्टी की गुटवाजी में सम्वन इस्थापित करने के लिए अखिल भारती कांग्रेश कमेटी द्वारा प्रदेश इश्टरी सम्वन इसमिती अध्यक्ष दिग विजय सिंग और समिती के सदद से एकता यातरा के साथ धार पहुँचे तो वैसे ही सर बिधान सभा में कांग्रेश की जीत हो सके जिसके बादे गार्डन में श्रीशिंग ने कारिकरताओं को सम्मुदित करते हुए कारिकरताओं से कहा कि मोदी और शिवराज सरकार किशान विरोदी है 15 सालों में बिजली के बिल पूरे पूरे बशूले और अब चुनाव नज का पाई और शिवराज सरकार में ब्यापम जैसे बड़े घुटाले किये जिसमें हमने कारिवाही करके मंत्री अधिकारियों को जेल भिजवाया श्री सिंग ने कहा कि 2003 में प्रदे सरकार पर मात्र 10,000 करोड रुपय का कर्ज था जो आज 2,00,000 करोड रुपय का कर्ज हो चोटे बड़े नेताओं ने अपने घर बना लिए हैं और महगी महगी गाड़ियों में घूम रहे हैं कांग्रेस पार्टिसन 1994 से लेकर 2003 तक हमने धान पर और गेवों पर सब्सिदी दी लेकिन अब जबकी चुनाव पास आ गया तो फिर अब ये सब्सिदी देना मुन शू करती है लोग को मूर्ख बनाने का इंका पुरा पर आसके क्या मतलुदेश में कांग्रेस की सरकार बसकी है कि क्या कांग्रेस शराफबन्धी लागू करे कि शराफबन्दी एक ऐसी चीज है जो गुझरात में सिँगो से चल रही है और वहां सबसे आसान है सराफबन्दी करने हुआ है उन-उन प्रांतों में शलाब बंदी असफल रही है, फिर दी कॉंग्रेस पार्टी क्या मिर्टे लेती है, यह हमारा चुनाव घुशना मतुत है करेगा.